प्यारे बच्चों, मैं लगभग लगभग अपने हर एक वीडियो में एक बात कहता हूँ कि यदि आपको पढ़ने में किसी भी प्रकार की समस्या आ रही है, आपके सामने यदि किसी भी प्रकार का सवाल है, तो आप उस सवाल को नीचे कमेंट सेक्शन पर ज़रूर डालिए। लेकिन आज तक किसी भी छात्र या छात्रा ने कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा मुझसे जो कि एक आपके टॉपिक से रिलेटेड हो। देखो, आप लोग लिखते नाइस वीडियो, गुड टीचिंग, ये तो एक अलग चीज़ें हैं, इनसे ना तो आपका भला होगा और ना ही तो मेरा खुद का भला होगा। भला केवल आपका तभी होगा जब आप मेरे साथ में बिल्कुल एक्टिव तरीके से पढ़ेंगे। एक्टिव तरीके से पढ़ेंगे तभी आप कुछ सीख पाएंगे। और इसलिए मैं आपको हर वीडियो में कहता हूं कि यदि आपके पास किसी भी प्रकार की समस्या हो उस टॉपिक से रिलेटेड तो आप मुझसे पूछिए ज़रूर। लेकिन कोई भी बच्चा मुझसे नहीं पूछता है और ना ही तो आज तक किसी ने मुझसे पूछा है। इस बात का बहुत ही बड़ा दुख है मुझको। दूसरी बात यह है, यदि आप लोग ऐसा नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में दो तीन बातें हैं या उसके दो तीन कारण हो सकते हैं। पहला कारण तो मैं यहाँ पर ये मानता हूँ कि आप लोगों ने जो भी वीडियो देखा है वो वीडियो में जो भी बातें बताई गई हैं वो सारी बातें आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गई हैं। दूसरा रीज़न इसका आपको यहाँ पर यह हो सकता है कि आप जो है ना अपनी पढ़ाई के प्रति बिल्कुल भी जागरूक नहीं है। आप बिल्कुल भी जो है मन लगा करके नहीं पढ़ते हैं, केवल आप खाना पूर्ति करते रहते हैं। और या तो तीसरी बात ये होगी कि आप वीडियो पूरा देखते ही नहीं हैं, केवल एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट देखा और उसके बाद में स्किप हो जाते हैं वीडियो से। यदि आपका रीज़न पहला है कि आपको सारी बातें समझ में आती है तो तो बहुत ही अच्छी बात है। इसका मतलब है कि आपको हर एक बात मैं समझा रहा हूँ। और यदि दूसरा रीज़न है इसका कि आपने थोड़ा बहुत भी लापरवाही की है तो बेटा मैं एक बात बता दूं, टाइम उतना ही है, ठीक है। आप यदि वाकई में पढ़ना चाहते हैं, यदि आप वाकई एक जागरूक छात्र हैं, तो आपको अपने समय का सदुपयोग करना सीखना चाहिए, क्योंकि जीवन में सब कुछ बैलेंस में रहता है, सब कुछ बैलेंस में। यदि आज आप अपने समय का सदुपयोग नहीं करोगे तो कल आपको समय कहीं ना कहीं कष्ट जरूर देगा। यदि आज आप अपने समय का सदुपयोग कर लोगे तो कल आपका आने वाला जो जीवन है बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और यदि इसका कारण कहीं आपको ये तीसरा है कि आप वीडियो पूरा नहीं देखते हैं, तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप दो मिनट चार मिनट वीडियो मत देखिए। यदि आपको सीखना है तो वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिए, और यदि आपको उसमें भी कोई बात नहीं समझ में आती है तो पूछिए। और जब आपको सारी बातें समझ में आती हैं तो आप लोग ये तो लिख सकते हैं कि हाँ सर सारी चीज़ें समझ में आ गई, ये तो ये लिख दीजिए। ये तो आपकी कोई समस्या हो तो आप अपनी समस्या को ज़रूर लिखिए, क्योंकि जब तक आप अपनी समस्याओं को लिखेंगे नहीं कि आपके सामने कौन सा सवाल है जो कि आपको नहीं बन रहा है, तब तक मैं आपको कैसे बताऊंगा, ठीक है।
तब तक मैं भी आपको नहीं बता सकता हूँ कि आखिरकार इस बात को हम इस तरीके से सीख सकते हैं। क्लियर? तो इस बात को ध्यान में रखिए कि यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको पूरे मन के साथ में केवल आपको 25 मिनट, 24 मिनट, 30 मिनट का अभी जो वीडियो की लेंथ है वो केवल इतनी ही रहती है, लगभग 20 मिनट से आपका 30 मिनट के बीच में ही मात्र आपके वीडियो की लेंथ है। और आपको यदि वो भी समय निकाल करके वीडियो को देखने में बुरा लगता है तो आपके लिए ही खतरनाक हो सकता है, आपके जीवन के लिए भी खतरनाक हो सकता है। ये ध्यान रखिए आप लोग। अब देखिए बेटा, आज तो मैं केवल आपसे पहले कुछ प्रश्न पूछूंगा और उन सारे क्वेश्चंस का जवाब यदि आपको पता है तो अच्छी बात है। मैं चाहूँगा कि आप उन सारे सवालों के जवाब नीचे कमेंट सेक्शन पर ज़रूर दें और इससे मुझको ये पता चलेगा कि कौन सा बच्चा कितना जागरूक है, कौन सा स्टूड-, स्टूडेंट कितनी बात मानता है, इस बात का भी पता चल जाएगा आज। और यदि आप एक जागरूक छात्र होंगे, वाकई में कुछ करना चाहते हैं, तो आप वीडियो पूरे ज़रूर देखेंगे, साथ ही साथ आप मेरे सवालों के जवाब भी देंगे। देखिए बेटा, मैंने आपको बहुत सी चीज़ें समझाई हैं अभी तक एक्टिव और पैसिव में से, ठीक है। उसमें से जो आपके लिए है, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, मैंने कहीं पर आपको सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की टेबल के बारे में भी बताया था कि किसी शब्द का सब्जेक्ट क्या होता है, किसी शब्द का ऑब्जेक्ट क्या होता है, ठीक है ना। तो आपको इसके जितने भी पता है आप पूरे को एक बार कमेंट सेक्शन पर ज़रूर लिखिए। पहला क्वेश्चन तो आपके लिए यही है, ठीक। दूसरा सवाल ये है, आपको बी के रूपों के बारे में भी बताना है। बी के कौन-कौन से रूप होते हैं, ठीक है ना। बी के रूपों को भी आप लोगों को जो यहाँ पर लिखना है। दूसरा प्रश्न आपके लिए ये है कि बी के रूप आप लोग लिख करके दीजिए। और देखिए तीसरी बात यह है कि मैंने आपको जो टेबल समझाई थी, ठीक, ध्यान में रखिए, मैंने आपको जो टेबल समझाई थी उस टेबल में आपको कहाँ पर कौन सी बात नहीं सब, कौन सी बात आपको समझ में नहीं आई है, वो बात भी आप कमेंट सेक्शन पर ज़रूर लिखिएगा। मैं आपको टेबल बहुत अच्छे तरह से फिर से भी समझा सकता हूँ, क्योंकि मेरा केवल उद्देश्य एक ही है कि एनी हाउ आपको आना चाहिए। अब केवल यदि आपको उद्देश्य भी ना होगा कि हमको आना चाहिए तो बेटा फिर बात नहीं बन पाएगी। समझ में आ गई ना आपको बात ये? तो ध्यान रखिए, तो आपको टेबल के बारे में भी बताना है कि आपको टेबल कहाँ पर समझ में नहीं आ रही है। क्लियर? अब देखिए हम लोग पढ़ेंगे आज आगे उसी के। देखो अब हमको समझना है कि जब हम लोग किसी भी एक्टिव के वाक्य का पैसिव बनाते हैं तो पैसिव बनाने का क्या रूल होता है। देखिए मैं आपको नियम बाद में लिखाऊंगा, पहले मैं आपको नियम का एक क्रम याद कराता हूँ। नियम का क्रम ये होता है, मैंने आपको बताया था आपकी दुनिया का कोई भी वाक्य होगा उसके लिखने का क्रम केवल एक ही होता है कि सबसे पहले उस सेंटेंस में।
सबसे पहले सब्जेक्ट दिया जाएगा, उसके बाद में वहाँ पर आपकी वर्ब दी जाएगी, वर्ब के बाद में आपका वहाँ पर ऑब्जेक्ट दिया जाएगा और समटाइम्स वहाँ पर आपका एटसेट्रा भी दिया होगा, यानी कि ईटीसी जो कुछ अदर वर्ड्स होते हैं वो भी आपके उस वाक्य में दिए जाएंगे। तो आपको ये ध्यान में रख रखना है कि कोई भी आपका वाक्य होगा, एक्टिव का हो चाहे तो पैसिव का हो, उसको इसी क्रम में, में लिखना है कि सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद में आपको वर्ब लिखनी है, उसके बाद में वहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट लिखना है और उसके बाद में आपके जो अदर वर्ड्स होते हैं एटसेट्रा उनको भी आप लोगों को लिखना है, ठीक है ना। दूसरी बात, बस अंतर केवल आपका देखिए कहाँ पर आता है, अंतर आपका कहाँ आता है, अंतर केवल ये आता है कि यदि आपका सेंटेंस एक्टिव में है, यदि आपका सेंटेंस एक्टिव में है तो हमको वहाँ पर एक्टिव का सब्जेक्ट लिखना है, और यदि आपका सेंटेंस वो पैसिव में है तो हमको वहाँ पर हमेशा जो है पैसिव का ही सब्जेक्ट क्या कर देना है, लिखना है, ध्यान में रखिए। और यदि आपका सेंटेंस एक्टिव में है तो वहाँ पर वर्ब आपकी एक्टिव की लगेगी, और यदि सेंटेंस आपका पैसिव में है तो वहाँ पर वर्ब आपकी जो है पैसिव की लगेगी, और यदि आपका सेंटेंस एक्टिव में है तो वहाँ पर ऑब्जेक्ट एक्टिव की वर्ब के अनुसार आएगा, और यदि सेंटेंस आपका पैसिव में है तो वहाँ पर पैसिव के सेंटेंस के अनुसार आपका क्या आ जाएगा, ऑब्जेक्ट आ जाएगा। एटसेट्रा जो होते हैं आपको सेंटेंस के अंत में ही लिखना है। तो ध्यान रखिए कि जो तरीका एक्टिव का होता वही तरीका आपका पैसिव का होता। मतलब ये बात बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिए कि जो शब्द आपके एक्टिव में पहले दिया होगा वही शब्द आपको पैसिव में भी पहले लिख देना है, बिल्कुल इसी तरीके से। अब मैंने आपको जब सेंटेंस पहचानना बताया था कि कौन सा सेंटेंस एक्टिव में है, कौन सा आपका सेंटेंस पैसिव में है, मैंने आपको हिंदी के वाक्यों में भी समझाया था, और उसमें समझाया था कि यदि आपके किसी वर्ब का डूअर स्पष्ट रूप से न दिया जाए या उस डूअर के साथ में हिंदी के वाक्यों में द्वारा लगा हो तो समझ लीजिए कि वह हिंदी का वाक्य आपका पैसिव फॉर्म में लिखा है। ये बात आपको मैंने पहले बता दी थी। उसके बाद में मैंने आपको ये भी समझाया था कि हम लोग एक्टिव के वाक्यों में सब्जेक्ट किसको बनाते हैं और पैसिव के वाक्यों में सब्जेक्ट किसको बनाते हैं। मैंने आपको ये बात भी वहाँ पर समझाई थी और ये बताया था कि एक्टिव के वाक्यों में हम लोग सब्जेक्ट हमेशा उसी शब्द को बनाते हैं जो उस सेंटेंस में दी गई क्रिया को कंप्लीट करता है, उसी को वहाँ पर हमेशा एक्टिव का सब्जेक्ट बनाते हैं। जबकि पैसिव का सब्जेक्ट हम लोग हमेशा उस वस्तु व्यक्ति स्थान को बनाते हैं जिस वस्तु व्यक्ति स्थान के ऊपर कार्य किया जाता है। ठीक, इस तरीके की बातें मैंने आपको समझाई थी। अब वो सारी चीज़ें छोड़िए, आप लोग बहुत ही सिंपल तरीके से सीख लीजिए कि जब आपको एक्टिव से पैसिव बनाना हो या आपको पैसिव से एक्टिव बनाना हो तो केवल आपको इस तरीके से यहाँ पर कर देना, ऐसे ये क्रॉस का निशान, ठीक है ना, और ये बिल्कुल आपका एज इट इज रह जाएगा।
फिर से देख लीजिए कि ये ऑब्जेक्ट को ले आएंगे यहाँ पर और इस सब्जेक्ट ले को जो यहाँ पर यहाँ पर ले जाएंगे और इस वर्ब को बिल्कुल एज इट इज यहीं पर लिख देंगे, ठीक है ना। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब बिल्कुल आसान है। और ये जो आपका लिखा है ना ये एटसेट्रा, तो ये आपका एज इट इज बिल्कुल अंत में ही आएगा। इसका मतलब बच्चों ये है कि जो एक्टिव के वाक्य में ऑब्जेक्ट होता है वही पैसिव के वाक्य का सब्जेक्ट होता है। ध्यान से सुनिए, जो एक्टिव के वाक्य का ऑब्जेक्ट होता है वही पैसिव के वाक्य का सब्जेक्ट होता है, ठीक। देखिए वर्ब में केवल यदि आपका सेंटेंस एक्टिव का है तो वहाँ पर वर्ब आपकी एक्टिव के अकॉर्डिंग आएगी, यदि आपका सेंटेंस पैसिव में है तो वहाँ पर वर्ब आपकी पैसिव सेंटेंस के अकॉर्डिंग आ जाएगी। क्लियर। दूसरी बात क्या है, जो एक्टिव के वाक्य का सब्जेक्ट होता है उसको हम लोग पैसिव के वाक्य में क्या कर देते हैं, ऑब्जेक्ट बना देते हैं। और बाकी जो आपके अन्य शब्द होते हैं तो उनको एज इट इज सेंटेंस के एंड में ही लिख देते हैं, समझे। ये केवल आप लोग एक मोटा मोटा समझ लीजिए कि जब हम लोग किसी भी एक्टिव का पैसिव बनाएंगे तो नियम हम लोग किस तरीके से लगाएंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, एक्टिव के ऑब्जेक्ट को पैसिव का सब्जेक्ट बना देंगे, ठीक। इसके बाद में देखिए यहाँ पर चूंकि सब्जेक्ट के बाद में हमेशा वर्ब लिखनी होती तो जो वर्ब आपकी एक्टिव में होती वही वर्ब आपकी यहाँ पर पैसिव में आ जाएगी। बट इतना सा केवल अंतर होता है कि यहाँ पर जो वर्ब आएगी वो पैसिव के अकॉर्डिंग आएगी और यहाँ पर जो आपकी वर्ब लिखी थी तो आपका एक्टिव के अकॉर्डिंग लिखी थी। क्लियर। तीसरी बात यह है कि जो एक्टिव का सब्जेक्ट होता है उसको हम लोग हमेशा जो है पैसिव में क्या कर देते हैं, ऑब्जेक्ट के फॉर्म में लिखते हैं, और जो आपके एटसेट्रा वाले वर्ड्स होते हैं उनको हम लोग एज इट इज सेंटेंस के अंत में ही लिख देते हैं। बस इतना सा ही केवल आपके पैसिव बनाने का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। जितना मैंने जितना मैंने आपको अभी तक बता दिया है, एक सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की टेबल, एक आपके जो हम लोग एक्टिव की वर्ब प्लस आपके पैसिव की क्रिया वो, और तीसरा केवल ये मेन पॉइंट, इतने ही केवल आपके पैसिव बनाने के नियम है, बाकी इसके अलावा कोई नियम नहीं है, ठीक है, कोई नियम नहीं है। बस छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हमको केवल आगे चल के पहचाननी है, और वो भी मैं आपको पहचानना इन वीडियोज़ में से सिखा दूंगा जो अगले वीडियोज़ होंगे। यदि आपको इस तरीके से ना याद हो रहा हो तो एक तरीका आप लोग ऐसे करके देख लीजिए बेटा, समझ लीजिए इस तरीके से भी कि आपका जो एक्टिव का सेंटेंस होगा, जैसे मान लीजिए पहले उसमें सब्जेक्ट लिखा होगा तो सब्जेक्ट के ऊपर नंबर एक लिख लीजिए, वर्ब होगी तो वर्ब के ऊपर नंबर दो लिख लीजिए, और जो ऑब्जेक्ट होगा तो ऑब्जेक्ट के ऊपर आप लोग नंबर तीन लिख तीन लिख लीजिए एक्टिव के वाक्यों में, ठीक है। और जब आप लोग इनका पैसिव बनाएंगे तो पैसिव बनाने में क्या करेंगे, आप लोग पीछे से आगे की तरफ चले आइए, पीछे से आगे की तरफ चले आइए, मतलब उल्टे क्रम में कि पहले तीन फिर दो फिर एक, मतलब जो एक्टिव में एक दो तीन लिखा है उसी का पैसिव बनाने में आपको तीन दो एक के रूप में से लिख देना। तो जब तीन लिखेंगे तो ये आपका ऐसे आ जाएगा, ये आपका ऐसे आ जाएगा और ये आपका ऐसे आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि जो एक्टिव में जो तीसरे नंबर पर है उसको, सॉरी बेटा, इसका मतलब बच्चों ये है कि जो आपका एक्टिव में तीसरे नंबर पर है उसको आपको पैसिव में पहले नंबर पर ले आना है, जो एक्टिव में आपका दूसरे नंबर पर है उसको आपको पैसिव में भी दूसरे नंबर पर ही लिखना है, और जो एक्टिव में आपका पहले नंबर पर है उसको आप लोगों को पैसिव में तीसरे नंबर पर लिख देना है। ये केवल आपके रूल्स होते हैं, ठीक। अब इन्हीं सीक्वेंस के अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को नियम भी लिखाता हूँ कि पैसिव बनाने के जनरल रूल्स क्या होते हैं, ठीक है। आप लोग चाहे तो इसको अपनी भाषा में नोट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। जो मैंने अभी आपको ये बातें यहाँ पर लिखी हैं, थोड़ा सा वीडियो को पॉज कर लीजिए और लिख लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। मैं इसी को थोड़ा सा शॉर्ट में ऊपर कहीं पर लिख दे देता हूँ ताकि आपको बड़ी आसानी से समझ में आ जाए। मार्कर है, भूखा हो जाता सुबह सुबह से, क्या करेगा, तुम लोग तो खा पी कर आते होगे। एक मैं और एक मेरा मार्कर, वही दो लोग भूखे रहते हैं। देखिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बेटा शॉर्ट में कि एक्टिव का हो गया, यहाँ पर आपको पैसिव में लिख दिया मैंने, ठीक है ना। इसमें सबसे पहले क्या है, subject, verb, object plus etcetera, ठीक। इसको करेंगे यहाँ पर subject plus verb plus object plus plus etcetera, ठीक है। अब देखिए आप लोग चाहे तो यहाँ पर नंबर डाल लीजिए, और चाहे तो जैसे मैंने क्रॉस करके दिखाया था आप लोग ऐसे क्रॉस करके लिख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे वही नंबर आपको लिख लिखना है, ठीक है, वही नंबर आपको यहाँ भी लिखना है। मैं आपको तीनों तरीकों से बता रहा हूँ। इसको क्रॉस करिए ऐसे, इसका मतलब समझ गए ना, इसको क्रॉस कर दीजिए यहाँ से ऐसे, और इसको क्रॉस कर दीजिएगा यहाँ से ऐसे, ठीक है ना। और ये एटसेट्रा जो होता है ये आपको एज इट इज सेंटेंस के अंत में ही लिख देना है आपको, ठीक। ये केवल आपके पैसिव बनाने का सामान्य नियम है। अब देखिए हम इसी को समझ करके यहाँ पर रूल लिखते हैं कि पैसिव बनाने के जनरल रूल्स क्या नियम है। रूल नंबर एक, पहले देखिए हमने यहाँ पर किया क्या है कि एक्टिव का ऑब्जेक्ट है उसको हमने यहाँ पर पैसिव का सब्जेक्ट बना दिया, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे active voice के ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट को पैसिव का सब्जेक्ट बना देते हैं।
दूसरा नियम होगा बच्चों, अब देखिए यहाँ पर जो एक्टिव की वर्ब, एक्टिव के वाक्य में आपके एक्टिव की वर्ब आएगी, अब पैसिव के वाक्य में यहाँ, यहाँ पर आपकी जो पैसिव की वर्ब आएगी। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग passive voice के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग वर्ब का प्रयोग करते हैं। अच्छा, एक मेरा सवाल है आपसे, ये एक आपका सवाल और भी है, क्या पैसिव के वाक्यों में टेंस का परिवर्तन होता है? क्या passive voice में टेंस का परिवर्तन होता है? आपको पहले तो जब हाँ या ना में देना है, ठीक है, और उसके बाद आपको अपने उत्तर का कारण भी बताना है। होता है तो क्यों होता है और नहीं होता तो क्यों नहीं होता है, ठीक है ना। हो सके तो एक एग्जाम्पल भी लिख दीजिए अपने कारण के अनुसार। बात समझ में आ गई है। दूसरे नंबर पर क्या है, पैसिव के अकॉर्डिंग वर्ब का प्रयोग करते हैं। तीसरा नियम आपका होगा यहाँ पर, तीसरा नियम देखो क्या होगा कि एक्टिव का जो सब्जेक्ट होता है उसको वहाँ पर पैसिव का ऑब्जेक्ट बना देते हैं। तो वही लिखना है आपको कि एक्टिव के सब्जेक्ट को पैसिव का ऑब्जेक्ट बना देते हैं, बना देते हैं तथा, तथा इसके पहले उचित, इसके पहले उचित प्रेपोजिशन, ज़्यादातर हमको बाय के बारे में समझना है, का प्रयोग करते हैं। मैंने यहाँ पर उचित इसलिए लिखा है कि ये ज़रूरी नहीं होता है कि जितने भी आपके पैसिव के वाक्य होंगे उन सभी पैसिव के वाक्यों में बाय ही लगाना है। कभी-कभी कुछ और भी प्रीपोजिशन होते हैं जिनको हम लोग लगा लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर हमको बाय ही लगाना, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ब्रैकेट में बाय लिख दिया है। बाकी यहाँ पर उचित इसलिए लिखा है क्योंकि और भी होते हैं जिनको हम लोग लगाते हैं। क्लियर। अब देखिए चौथे नंबर पर बच्चों क्या आएगा आपका, तीनों तो हो गए। अब चौथे नंबर पर बिल्कुल आसान है, है ना। चौथे नंबर पर आपका बिल्कुल आसान है। आसान क्या करना है यहाँ पर कि आपका जो एटसेट्रा है, ठीक है, अदर वर्ड्स होते हैं तो उनको एज इट इज लिख देते हैं, ठीक है ना।
एटसेट्रा को एज इट इज लिख देते हैं। एज इट इज का मतलब हुआ अविकल, ज्यों का त्यों। क्लियर? बस ये केवल आपके पैसिव बनाने के रूल्स हैं। और यदि आपको किसी भी सेंटेंस का पैसिव बनाना है तो पैसिव बनाने में आपको इन्हीं चार नियमों को क्रम से ही लगाना है, ठीक है ना। इन्हीं चार नियमों को क्या करना है, क्रम से लगाना, ठीक, चार नियमों को क्रम से। अब देखिए यहाँ पर आपको जो दूसरा नंबर लिखा है कि पैसिव के अकॉर्डिंग वर्ब का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पर पैसिव के अकॉर्डिंग वर्ब का प्रयोग का मतलब होता है कि बी के रूप है ना प्लस मुख्य क्रिया की थर्ड फॉर्म, ये होना चाहिए, ये ध्यान रखना है। बी के रूप प्लस मुख्य क्रिया की थर्ड फॉर्म, ये आपका यहाँ पर होना चाहिए। इसके पैसिव के अकॉर्डिंग वर्ब का मतलब यहाँ पर ये। और आप लोग किसी भी यदि एक्टिव का पैसिव बनाएंगे तो आपको इन्हीं चारों नियमों को क्रम से लिखना है, क्रम से। सबसे पहले ये वाला, फिर ये, फिर ये, फिर ये। याद हो जाएगा आप लोगों को, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? ठीक है, आइए देखिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हमने ये तो समझ लिया कि बच्चों नियम, ठीक है ना, और हमने ये भी बड़ी आसान भाषा में समझ लिया कि सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट, वर्ब की जगह पर वर्ब, ठीक है, आपका एटसेट्रा को एटसेट्रा कर देना है। ये तो आप लोगों ने समझ लिया। अब आप लोगों को लेकिन ये समझना है कि यदि कोई सेंटेंस लिखा होगा तो आप लोग उस सेंटेंस में कैसे पहचानेंगे कि ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये वर्ब है। ये बहुत जरूरी होता है। मतलब ये समझ लीजिए कि यदि आपको पैसिव बनाना सीखना है तो उसमें से सबसे पहले जरूरी ये है कि आप लोग ये पहचान पाएं कि उस एक्टिव के सेंटेंस में सब्जेक्ट कौन सा लिखा है, उस एक्टिव के सेंटेंस में वर्ब कौन सी लिखी है, उस एक्टिव के सेंटेंस में आपका वहां पर ऑब्जेक्ट कौन सा प्लस उसमें एटसेट्रा कौन से लिखे हैं। आप लोगों को ये बात पहचानना सबसे ज्यादा जरूरी है। जब तक आप इसको नहीं पहचानेंगे तब तक आप passive voice नहीं बना पाएंगे। आपको कितना भी नियम आ जाए, आपको कितना भी पता बी के रूप आप लोगों को याद हो जाए, कितना आप लोगों को सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट आप लोगों को जो मैंने टेबल लिखाई थी वो आप लोगों को या, याद हो जाए, बट यदि आपको दिए गए वाक्य में पहचानना नहीं आता है तो आप लोग नहीं बना पाएंगे। तो सबसे पहला काम ये है कि जो भी आपके एक्टिव का सेंटेंस होगा उस एक्टिव के वाक्य को हम लोग पहचानेंगे कि इसमें सब्जेक्ट कौन सा है, उसमें आपका ऑब्जेक्ट कौन सा है, उसमें वहां पर आपकी वर्ब कौन सी लिखी हुई है। क्लियर? कुछ मैं उदाहरणों से पहले आपको समझा दूं पहचानना। जैसे लिखा है यहाँ पर आपका एक्टिव में रमन वांट्स अ कार। दूसरा सेंटेंस मैंने जैसे यहाँ पर लिखा, अभी सभी आपके एक्टिव के हैं, केवल पहचानना पहले आपको समझा रहा हूं। My elder sister has done her task just now. अगला है the people of this village are, the people of this village are singing song songs. और अगला है बेटा यहाँ पर I cannot take you with me to my personal room. Clear? देखिए आपके यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं जिसमें आपको सबसे पहले पहचानना है कि सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और वर्ब प्लस उसमें एटसेट्रा है कि नहीं है। तो देखिए इसको पहचानने के लिए एक तरीका होते हैं कि पहला तरीका है कि आपको सेंटेंस का अर्थ पता होना चाहिए। जब तक आपको वाक्य का अर्थ नहीं आएगा तब तक आपको वास्तव में पहचानना नहीं आएगा, और अर्थ आपको तब तक नहीं आएगा जब तक आपको मीनिंग नहीं आएंगी। तो मैंने आपसे एक दिन कहा था कि आप लोग कम से कम पर डे दस मीनिंग न करिए तो कम से कम जो आपकी वर्ब मैंने कही थी ना कि आपको मिनिमम टेन वर्ब्स याद करनी है। और यदि आप सच में कुछ करना चाहते हैं जीवन में अपने और आप कुछ पाना चाहते हैं तो अपने आप को कुछ बातों के लिए बिल्कुल स्टिक कर लीजिए। मतलब यदि आपने कुछ सोचा है तो उसको करने के लिए बिल्कुल तत्पर हो जाइए कि चाहे कुछ भी हो लेकिन हमको वो करना ही है। और मेरा कहना यह है कि आप लोग कम से कम दस मीनिंग, मिनिमम दस, दस से ज़्यादा जितनी कर पाओ आप लोग ज़्यादा, डेली एक रूटीन बना लीजिए कि मुझको डेली कम से कम दस मीनिंग लर्न करनी ही है। देखिए आपका ये काम है, ठीक है, आपका ये काम है, और यदि आप लोग मीनिंग लर्न करेंगे तो ये जीवन में आपके लिए ही लाभदायक है, ठीक है। अब आपके सामने फिजिकली रूप से टीचर प्रेजेंट नहीं है कि आपसे मीनिंग सुनेगा, आपको पीटेगा, तभी आप लोग जा कर के उसको पढ़ेंगे। ये खुद की समझदारी होती है यदि आप कुछ कर पाते हैं तो। तो आप लोगों को अर्थ निकालने के लिए जरूरी है कि आपको मीनिंग आनी चाहिए, और मीनिंग के लिए जरूरी है कि आप लोग एक रूटीन बना लीजिए, कम से कम दस मीनिंग पर डे लर्न करनी ही है अपनी तरफ से। जीवन में कभी-कभी कुछ काम अपने लिए भी कर लिया करिए, क्लियर? अब देखिए यदि आपको जैसे मान लीजिए मीनिंग नहीं आती हो, थोड़ी देर के लिए मान लीजिए आपको जैसे मीनिंग ना आती हो, तो आप लोग हमेशा पता क्या करिएगा, उसमें आप लोग उस टेंस में या उस वाक्य में आप लोग वर्ब पहचानने के बारे, मतलब वर्ब को पहचानने की कोशिश करिएगा कि उस सेंटेंस में वर्ब कौन सी दी गई है। मैंने क्या कहा, यदि आपको इस अर्थ निकालना नहीं आता है तो आप लोगों को उस टेंस में सबसे पहले क्रिया पहचानने की कोशिश करनी है, और यदि आप लोग क्रिया पहचान लेंगे तो लगभग लगभग आपको पता चल जाएगा कि इसमें सब्जेक्ट क्या है और इसमें ऑब्जेक्ट क्या है। ठीक है, इसमें सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट क्या है तो देख पा रहे होंगे, जैसे इस वाक्य में आपकी क्रिया पर वांट्स लिखी है, ठीक है। इस वाक्य में देखेंगे यहाँ पर हैज, ये मैंने आपको लिखाया था, है ना, एक्टिव की वर्ब में से लिखाया था मैंने, ये हैज हैव लिखाया था कहीं पर, तो हैज और ये जो डन लिखा ये डू की थर्ड फॉर्म होती है, ये आपकी देखिए यहाँ पर क्रिया है। यहाँ पर देख लीजिए आर, ये भी मैंने आपको लिखाया था। सिंग मीन्स गाना गाना, आपको ये भी पता है, तो ये भी आपकी वर्ब हो गई, ठीक है ना। I can not take you with me to my personal room, ये जो लिखा आपका कैन या कुड, ये भी मैंने आपको समझाया था, ठीक है ना, कि कैन नॉट और ये टेक, ये पूरी यहाँ पर आपकी वर्ब लिखी है। अब यदि आपको क्रिया पहचानना आ गई है तो आप लोगों को बाकी की चीजें भी पहचानना बड़ी आसानी से आ जाएंगी। तो देखिए यहाँ पर बेटा कि किसी भी टेंस के बनाने का क्रम सबसे पहले सब्जेक्ट होता है, है ना। मेरा मार्कर भूखा हो गया है। किसी भी टेंस में सबसे पहले क्या लिखते हैं, सब्जेक्ट लिखते हैं, उसके बाद में वर्ब लिखते हैं, उसके बाद में ऑब्जेक्ट लिखते हैं, उसके बाद में आपको एटसेट्रा लिखते हैं, ठीक है। हमको सबसे पहले इसमें क्या देखना है, हम लोग जब किसी चीज़ का यदि अर्थ नहीं निकाल पा रहे हैं टेंस का, तो हमको वर्ब को पहचान लेना है। और ये तय है कि क्रिया के पहले जो शब्द दिया गया होगा, बताइए बच्चों वो क्या होगा। क्रिया के पहले जो दिया गया होगा वो आपका क्या होगा, तो क्रिया के पहले जो दिया गया ये तो आपको यहाँ पर सब्जेक्ट दिया हो गया होगा। इसका मतलब है कि यदि वांट्स के इस आप लोग यदि यहाँ से देखेंगे रीजनिंग की भाषा में तो लेफ्ट साइड, ठीक है ना, वांट्स के लेफ्ट साइड में आपका क्या है यहाँ पर रमन, ये आपका एज ए सब्जेक्ट है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर वर्ब के लेफ्ट साइड, ठीक है, ये रीजनिंग की भाषा में होता है सामने वाला, तो ये आपको देखिए माय एल्डर सिस्टर, ये भी यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। ये देख लीजिए आर, ठीक है ना, आर लिखा है ना। अब यहाँ पर जब आर लिखा है तो इसका मतलब इसके लेफ्ट साइड में पूरा लिखा the people of this village, the people of this village, तो ये भी यहाँ पर आपका सब्जेक्ट हो जाएगा। और देखिए कैन नॉट के जस्ट लेफ्ट साइड में लिखा आर, सॉरी आई, तो ये भी यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, आपका सब्जेक्ट हो जाएगा। इतनी बातें आपको समझ, समझ में आ गई। अब हमको यहाँ पर क्या पहचानना है, अब हमको यहाँ पर पहचानना क्या है, एक ऑब्जेक्ट पहचानना है, ठीक है ना। तो देखिए बेटा ऑब्जेक्ट पहचानने के लिए एक तो एक मैं आपको कॉमन सी बात बता दूं एक आपका रूल होता है कि जब भी हम लोग passive voice बनाएंगे, और ये बात मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ कि आपको मैंने ये समझाया था कि जो एक्टिव के वाक्य होते हैं उसमें से वर्ब सकर्मक और अकर्मक मतलब ट्रांजिटिव एंड आपका इंट्रांजिटिव दोनों फॉर्म में यूज होती है। लेकिन जो आपके जो पैसिव के होते हैं उनमें से आपकी वर्ब का सकर्मक होना ज़रूरी हो जाता है, और जो आपके अब्स्ट्रैक्ट वॉइस होते हैं उनमें वर्ब आपकी कैसी होती है, अकर्मक होती है, उसमें से सकर्मक क्रिया का यूज नहीं होता। ये बात मैं आपको बता चुका हूँ। और ये समझ लीजिए कि आपका, आपके उसी एक्टिव के वाक्य का पैसिव बनाएंगे। मेरी बात को सुनिए ध्यान से, क्योंकि इसी तरीके के एक स्टोरी है, मैं आपको बताऊंगा किसी दिन। यदि आप किसी एक्टिव के वाक्य का पैसिव बनाएंगे तो उस एक्टिव के वाक्य में आपकी जो वर्ब होगी उस वर्ब का जो है सकर्मक होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उस क्रिया का सकर्मक होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आपके उस एक्टिव की वाक्य की क्रिया सकर्मक नहीं है तो हम लोग उसका पैसिव नहीं बना सकते हैं। हाँ, कुछ ऐसे भी वाक्य होते हैं कि जब क्रिया होती है उसमें से क्रिया के साथ में कर्म कर्म नहीं दिया होता है, इसके बावजूद हम लोग वहाँ पर उसका passive voice बना लेते हैं। देखिए बेटा, अंग्रेजी में आपके जितने नियम हैं उतने लगभग उसके अपवाद भी हैं। यदि मैंने आपको ये बता दिया है कि active voice में वर्ब का सकर्मक होना जरूरी है तभी वहाँ पर उसका पैसिव बना पाएंगे, तो ये बात भी सत्य है। लेकिन कुछ ऐसे भी सेंटेंसेस होते हैं कि जिनमें से अकर्मक क्रिया ही लगी होती, लेकिन इसके बावजूद भी हम लोग उनका पैसिव बना लेते हैं। और ये मैं आपको आगे चल करके सिखाऊंगा, ये आपके course का ही हिस्सा है, ये ध्यान रखिए, ये आपके course का ही हिस्सा है और आपको ये भी मेरे साथ में पढ़ना है, ठीक है। तो लेकिन अभी जो आपको मैं यहाँ पर वाक्य बताऊंगा उन सभी वाक्यों में वर्ब आपकी हमेशा कैसे मिलेगी, सकर्मक मिलेगी। सकर्मक मीन्स आपका ट्रांजिटिव मिलेगी, मतलब उसके साथ में ऑब्जेक्ट जरूर दिया गया होगा। क्लियर। अब देखिए, आपको जैसे किसी भी यदि जो है वर्ब का ऑब्जेक्ट पता करना है, वर्ब का यदि आपको ऑब्जेक्ट पता करना है तो उसके लिए थोड़ा सा आपको एक ट्रिक लगानी पड़ेगी। देखिए, मैं आपको सारी चीज़ें बहुत ही इजी वे में समझा रहा हूँ, ठीक है। और यदि आप लोग चीज़ों को मेरे अनुसार पढ़ रहे हैं तो आपसे कभी गलत नहीं होगा, ये मुझको पूरा यकीन है। मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बता रहा हूँ कि किसी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट आप लोग कैसे पहचानेंगे। ऑब्जेक्ट को पहचानने के लिए सबसे पहला जो ज़रूरी काम है, आपको वर्ब की हिंदी पता हो। आपको उस टेंस में दी गई जो है जो क्रिया है उस क्रिया की आप लोगों को हिंदी पता हो, ठीक। अब जो भी आपकी क्रिया होगी, ठीक है ना, जो भी आपकी वर्ब होगी, वर्ब के साथ में केवल आपको ये दो तीन सवाल, केवल ये तीन प्रश्नवाचक शब्द आपको लगाना है और मैं बता रहा हूँ आप लोग बड़ी आसानी से जो है ऑब्जेक्ट पहचान लेंगे।
ये एक्टिव के वाक्यों की बात कर रहा हूँ मैं। एक्टिव के वाक्यों में आप लोग सब्जेक्ट कैसे पहचानेंगे कि सबसे पहले आपको वर्ब की हिंदी पता हो और उसी हिंदी के साथ में आपको तीनों सवालों का यूज करना है क्रम से। यदि क्या लगा दिया और क्या लगाने से यदि आपको वहाँ पर जवाब प्राप्त हो जाए और जवाब जिस शब्द के रूप में प्राप्त हो तो समझ लीजिए वही शब्द उस क्रिया का ऑब्जेक्ट है। मैंने क्या कहा, यदि वर्ब के साथ में आपने क्या शब्द लगा दिया और क्या लगाने के बाद आपको जो भी जवाब प्राप्त हुआ है वही जवाब ही उस क्रिया का वहाँ पर ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। जैसे यदि क्या लगाने से आ जाएगा, यदि क्या लगाने से ना आए तब आप लोग वहाँ पर किसी या किसको जैसे शब्द भी लगा सकते हैं। देखिए मैं आपको यहाँ पर इसको हल करके दिखाता हूँ। लिखा है Raman wants a car. Want means क्या होता है, चाहना, है ना। वांट्स मीन्स क्या, वांट मीन्स क्या होता है, चाहना। अब यदि हम इसमें लगा दें क्रिया की हिंदी के साथ में क्या, कि क्या चाहता है, तो बताइए आप लोग जवाब इसमें से क्या देंगे। यदि मैं इस क्रिया के आगे लगा दूं इसी वाक्य में कि क्या चाहता है, तो यहाँ पर क्या निकल कर आएगा उत्तर, एक कार। और जब एक कार निकल के आया इसका मतलब है इस क्रिया का जो जो ऑब्जेक्ट है तो आपका यहाँ पर एक कार हो जाएगा। इसी तरीके से दे, देखिए my elder sister has done his her task just now, ठीक है ना। इसका अर्थ है कि मेरी बड़ी बहन ने ठीक अभी अभी अपना कार्य किया है। अब देखिए यहाँ पर डन, do means करना, ठीक है ना। अब करना लिखा है और करना के साथ में जो हिंदी लिखी है, पहले जो आपके ये शब्द लिखे इनके पहले हिंदी समझ लीजिए। हर हर का मतलब यहाँ पर अपना सा होगा, टास्क मीन्स होता है कार्य, ध्यान रखिए टास्क मीन्स कार्य या काम होता है। अब यदि कह दें इसमें कि क्या किया है, भाई चूंकि यहाँ पर हिंदी तो आपकी क्या है, इस क्रिया की हिंदी यहाँ पर क्या है, करना, तो यहाँ पर क्या किया है, अब क्या किया है तो यहाँ पर आपको जवाब आएगा क्या, अपना कार्य किया है, तो यहाँ पर आपका अपना कार्य शब्द क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। अगला लिखा है the people of this village are singing songs, ठीक है ना। अब देखिए सिंगिंग मीन्स क्या है, गाना गा रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पर सिंगिंग लिखा तो गाना गा रहे हैं। अब कहें कि क्या गा रहे हैं, क्या गा रहे हैं, तो यहाँ पर आपको क्या निकल के आएगा जवाब, गाना। तो यही इस वर्ब वर्ब का आपका क्या आ जाए, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। इसमें देखिए I can not take you with me to my personal room, take means ले जाना, ठीक है ना। मैं तुम्हें अपने साथ अपने व्यक्तिगत रूम नहीं ले जा सकता हूँ, ठीक है ना। तो क्या नहीं ले जा सकता हूँ, फिर से समझिए कि इसका अर्थ ये कि मैं तुमको अपने पर्सनल रूम नहीं ले जा सकता हूँ। और यदि यहाँ पर टेक की हिंदी आपका आगे ले जाना और इसके साथ में लगा दें क्या, क्या नहीं ले जा सकता हूँ, तो क्या से आपको जवाब शायद ना मिलेगा। लेकिन यदि आपने यहाँ पर लिख दिया किसे नहीं ले जा सकता हूँ, तो किसे लगाने से आपको यहाँ पर जवाब में मिल जाएगा कौन सा, यू, कि तुमको नहीं ले जा सकता हूँ या तुम्हें नहीं ले जा सकता हूँ। इस प्रकार से इस वाक्य में ऑब्जेक्ट एक आर है, इस दूसरे वाले में हर टास्क है, तीसरे में यहाँ पर सॉन्ग है और चौथे वाले में बच्चों यहाँ पर यू है। देखिए आपको लगता होगा कि हमने केवल नियम सीख लिया और हमको बनाना आ गया, आप गलत फहमी में।
जब तक आपको पहचानना नहीं आएगा तब तक आप लोग नहीं बना सकते हैं। इस बात को किसी भी स्टाम्प पेपर लिख करके रख लीजिए, समझे? तो पहचानना है तो मैंने आपको बता दिया, सब्जेक्ट पहचानना बिल्कुल आसान होता है। क्रिया को देख लो, क्रिया से आप क्रिया के जो आपका लेफ्ट हैंड पर होगा वही आपका सब्जेक्ट हो जाएगा। क्रिया को देख लो, क्रिया की हिंदी निकाल लो, हिंदी के साथ में क्या किसे तक किसको शब्द लगा लो और आपका जो भी उत्तर मिलेगा वह उत्तर ही आपकी उस क्रिया का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, समझे ना। अब हिंदी निकालने के लिए क्रिया तो पढ़नी पड़ेगी तुमको, है ना। अब इतना तो है नहीं कि मास्टर तुमको सिखा दे कि भैया कितने क्रिया चलिए याद कर ले, वो भी कराया जाता है, लेकिन वो सिचुएशन अलग होती है जब कराया जाता है। इतनी बात समझ में आ गई। अब देखिए इसके बाद में यहाँ पर आपको जो कुछ भी दिया होगा, ठीक है, इसके बाद में इन सवालों के जवाब मिलने के बाद आपका जो कुछ भी दिया होगा वो सभी शब्द आपको वहाँ पर अदर वर्ड्स के रूप में यानी एटसेट्रा के रूप में आएगा। जैसे दूसरे वाले में देखिए जस्ट नाउ, तीसरे में यहाँ पर आपका my to my personal room, sorry यहाँ से आपका विद मी से आपका with me to my personal room, ये पूरे यहाँ पर एटसेट्रा वाले शब्द हैं। आपको बात समझ में आ गई। अब थोड़ा सा देखते हैं यहाँ पर हम लोग इन वाक्यों के passive voice बनाएंगे, ठीक है। आपको चारों नियम क्रम से लगाना प्रत्येक वाक्य में, ध्यान रखिएगा, आपको प्रत्येक वाक्य में चारों नियम क्रम से लगाना है। देखिए मैं यहाँ पर ऊपर के जो है दो कई passive voice यहाँ पर बना दूंगा, ठीक है। ये पहला नंबर, ये आपका दूसरा नंबर, ये तीसरा नंबर और ये तुम्हारा यहाँ पर जो चौथा नंबर, ठीक है ना। तो पहला नंबर देखिए passive voice, आपको चारों क्रम से लगाने हैं, क्रम से लगाने हैं। अभी केवल समझ लीजिए, आपको यही वाक्य यही नियम है, आपको एक बार और समझाऊंगा। क्रम से लगाने हैं। पहले यहाँ पर देखिए जब बनाएंगे, केवल आपको मैं नियम याद करा रहा हूँ, अभी बनाना नहीं आपको, आपको मैं सिखा रहा, अभी मैं केवल आपको नियम लर्न करा रहा हूँ, अभी मैं आपको बनाना नहीं सिखा रहा हूँ, ठीक है ना। तो देखिए जब हम इसको बनाएंगे तो यहाँ पर पहले ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये आपकी ऑब्जेक्ट है और ये तुम्हारा यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। तो पहले चूंकि एक्टिव के ऑब्जेक्ट को पैसिव के सब्जेक्ट के फॉर्म में लिखते हो तो यहाँ पर आकार आ जाएगा। देख पा रहे होंगे ये टेंस आपका सिंपल प्रेजेंट में है और जब आपके एक्टिव का वाक्य प्रेजेंट टेंस में होता है तो हम लोग वहाँ पर इज एम आर लगाते हैं। अब देखिए एक्टिव के वाक्य में क्रिया एक आर है, एक आर एक वचन का होता है तो इसके साथ में यहाँ पर इज लगाना पड़ेगा, ठीक। पैसिव के वाक्यों में हमेशा मुख्य क्रिया की थर्ड फॉर्म आती है, मैंने आपको अभी अभी जस्ट बताया है। और हमने वहाँ पर जो तीसरे नंबर का था वहाँ पर हमने ये भी सीखा था कि बाय लगाकर, ज़्यादातर हमको बाय प्रीपोजिशन लगाना है कि बाय लगा देंगे, बाय लगाने के बाद में जो एक्टिव का सब्जेक्ट होगा उसको वहाँ पर एक्टिव पैसिव के ऑब्जेक्ट के रूप में लिख देंगे। इस तरीके से आपका ये पहला बन जाएगा। दूसरा देखेंगे, सबसे पहले किसको लिखेंगे, अच्छा बताइए आप लोग। तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट को लिखेंगे। ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्या दिया गया है, हर टास्क दिया गया है, तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, हर टास्क आ जाएगा। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर लिखा हैज, मैंने आपको बताया जब हैज हैव दिया जाए तो वहाँ पर हैज बीन या हैव बीन, तो यहाँ पर हर टास्क एक वचन का होता है इसलिए यहाँ पर हैज बीन आ जाएगा।
हैज़ बीन आ जाएगा। और बच्चों यहाँ पर मुख्य क्रिया की थर्ड फॉर्म जरूर आती है, डन ये थर्ड, थर्ड फॉर्म में है तो यहाँ पर ऐसे आ जाएगा हैज़ बीन डन, और इसके बाद में क्या लिख देंगे, बाय माय एल्डर सिस्टर। हम यहाँ से थोड़ा सा इसको साफ कर दे रहे हैं, एल्डर सिस्टर। और ये जो आपको लिखा है ना अदर वर्ड आपका just now as it is, ये लिख देंगे। क्लियर। तीसरा चौथा देख लीजिए नीचे, तीसरे में क्या लिखा देखिए, the people of this village are singing songs. तो सबसे पहले यहाँ पर क्या आ जाएगा, सॉन्ग्स, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देंगे सबसे पहले सॉन्ग्स, आर आ जाएगा। अब बताइए, मैंने आपको बताया जब इज एम आर दिया जाए तो उसके साथ में बीइंग लगाते हैं ना, तो बीइंग आ जाएगा। और सिंगिंग के बच्चों थर्ड फॉर्म कौन बताएगा, तुम्हारे बताने के पहले मैंने लिख दिया सॉन्ग्स आर बीइंग संग, ठीक है। और इसके बाद में क्या लिख देंगे, बाय। अब ये पूरा आपका सब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट के फॉर्म में आ जाएगा, the people of this village. यदि चौथा बनाएंगे, I can not take you with me to my personal room, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट ये है, ये आपकी वर्ब हो गई पूरी, यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट हो गया। तो पहले यहाँ पर आ जाएगा यू आ जाएगा, कैन नॉट की जगह पर आपका कैन नॉट आ जाएगा। इसके साथ में आपको बी लगाना पड़ता है, मालूम होगा। टेक की थर्ड फॉर्म बच्चों टेकन, है ना। इसके बाद बाय मी, और इसके अलावा जो आपका ई टी सी है तो एज इट इज आ जाएगा, with me to my personal room, ठीक है। देखिए आज हम केवल यहीं तक रखेंगे। आज मैं आपको मैंने जो स्पेशल बात सिखाई है कि आपको पैसिव के वाक्यों में सबसे पहले तो पहचानना जरूरी होता है सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और वर्ब, ठीक है ना। उसके पहले मैंने आपको सिखाया है कि वो पैसिव बनाने के चार जो नियम मैंने बताया वो सब आपको क्रम से बिल्कुल पता होने चाहिए, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और देखा है तो आपको बहुत ज़्यादा धन्यवाद है। और इसके साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि मेरा मोटिवेशन बढ़ जाए। और भैया अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और दो चार अपने यार मित्र लोगों को भी बता दें ज़रा इस चैनल के बारे में। Thank you.